Everyone, welcome to Shikshan Academy. आज इस वीडियो में हम UNIT CONVERSION के बारे में बात करने वाले हैं। UNIT CONVERSION के रिलेटेड आज हमारा ये टॉपिक है। अगर आप स्टैंडर्ड थर्ड से लेकर ट्वेल्थ तक या फिर आप COLLEGE में हो, थर्ड से लेकर ट्वेल्थ तक किसी भी स्टैंडर्ड में हो, third, fourth, fifth, six, seven, eighth, इन आप ट्वेल्थ तक या COLLEGE में किसी भी स्टैंडर्ड में हो तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपने एक बार इसको देख लिया पूरा का पूरा वीडियो, मैं आपसे गारंटी कहता हूं कि UNIT CONVERSION में आपको कभी भी कोई भी बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। ओके, तो आज हम इस वीडियो में लेंथ, वेट, कैपेसिटी क्या यहाँ पे UNIT CONVERSION देखेंगे कि, और उसका हम एक शॉर्ट ट्रिक भी देखेंगे कैसे हमें लर्न करना है लॉन्ग टाइम तक, शॉर्ट टाइम के लिए नहीं, लॉन्ग टाइम तक। आपने एक बार अगर इस वीडियो को देखा है तो गारंटी के साथ मैं बोलता हूं आप जिंदगी भर कभी नहीं भूलने वाले हुए चीज को। ओके, तो देखो यहाँ पे सबसे पहले हम कुछ चीजें यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे देखो लेंथ है, लेंथ आपने आपको पता है लेंथ को हम किस में मेजर करते हैं, मीटर में, किलोमीटर में, डेसीमीटर में, मिलीमीटर में, इस तरह से हम लेंथ को मेजर करते हैं। अब बात आता है वेट का। वेट को हम आपने देखा होगा कभी आपने मान लो शॉप पे गए हो कुछ चीज़ें खरीदने, तो आपने GRAM में 500 GRAM खरीदा होगा, 250 GRAM खरीदा होगा, ठीक है, 1 केजी खरीदा होगा, किलोग्राम, मतलब आप इन सब में आप इसको मेजर करते हो। Then last है आपका थर्ड नंबर का कैपेसिटी। कैपेसिटी सपोज आप कोई लिक्विड लेने जाते हो तो आप किसमें बोलते हो, मुझे लीटर में चाहिए कोई चीज़, इतना एमएल चाहिए, ठीक है, इतना लीटर चाहिए, इस तरह से आप उसको वहां पे बाय करते हो। यहाँ पे मैं वॉल्यूम की बात नहीं कर रहा हूं, capacity and volume are different something. तो यहाँ पे लेंथ है, ये सभी के सभी यूनिट आपके लेंथ के हों या फिर वेट के हों या कैपेसिटी के हों, सभी के सभी यूनिट आज आपको आ जाएंगे। और उसको हम कन्वर्ट कैसे करते हैं, जैसे आपने देखा होगा थर्ड फोर्थ थर्ड से ही आपका यहाँ पे UNIT CONVERSION का चैप्टर्स आता है। आपको दे दिया जाएगा वन यहाँ पे वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, वन मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं, या फिर आपसे पूछ लिया जाएगा वन डेसीमीटर में कितने किलोमीटर हैं। तो ये सब चीज़ें आपसे पूछा जा सकता है। जैसे कि मैं बात करूं सेवन्थ में, सेवन्थ में जैसे मेंसुरेशन है ये सब चैप्टर, नाइन्थ में भी आपका ये सब है, है यहाँ पे, ठीक है, सिलेंडर वाले जो topics आते हैं। तो आप इस सभी को ये चीज़ ये वीडियो देखना चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। सबसे पहले हम सबसे पहले हमें यहाँ पे कुछ बेसिक यूनिट्स लिखने पड़ेंगे। तो देखो यहाँ पे जो होता है, जो चीज़ मैं आपको यहाँ पे लिखा रहा हूँ, आप सबसे पहले इसको ध्यान दो। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बेसिक यूनिट, मैंने यहाँ पे लिखा बेसिक यूनिट, ठीक है। अब देखो इसके लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे लिखूंगा डेका, इधर मैं लिखूंगा हेक्टो, और इधर मैं लिख रहा हूँ किलो, ठीक है। अब इधर अगर मैं जा रहा हूँ राइट हैंड साइड, इसके डेसी लिखा हमने, देन सेंटी लिख रहा हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ मिली, ठीक है। ये हमारा इतना चीज़ें हो गई आपको आया। अब इसको भी आपको लर्न करने का शॉर्ट ट्रिक है, ये चीज़ें जो दी गई हैं इसको भी लर्न करने के लिए हमारे पास शॉर्ट ट्रिक है यहाँ पे। तो सबसे पहले ये देखो, बाद में अगर हम, हम इसको शॉर्ट ट्रिक से देख लेंगे। सबसे पहले देखो kilo, hecto, deca, basic unit यहाँ पे आएगा, जो भी चीज़ है इसमें, जैसे लेंथ का Basic Unit जो भी होगा यहाँ लिखेंगे, वेट का Basic Unit जो होगा यहाँ पे लिखेंगे, एंड कैपेसिटी का Basic Unit होगा जो यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद इसी के बेस पे हम देखते जाएंगे। Basic Unit में राइट हैंड साइड जब आप जाते हो यहाँ पे आता है डेसी, देन आता है सेंटी, सेंटी के बाद आता है आपका यहाँ पे मिली, ठीक है। अब जितने भी यूनिट हैं, अगर मैं यहाँ से वन लूँ इसको, और यहाँ से यहाँ का, यहाँ से यहाँ का, सबके बीच का यहाँ पे टेन टेन का डिफरेंस होता है। टेन यहाँ से यहाँ का, यहाँ से यहाँ का, यहाँ से यहाँ का, यहाँ से यहाँ का, सभी के बीच में टेन टेन का डिफरेंस होता है, ठीक है। इनसे यहाँ का करूँ तो भी यहाँ पे टेन का डिफरेंस होगा, यहाँ से यहाँ का क्या होगा, टेन ही होगा। ओके, मैं इसको भी टेन लिख सकता हूँ अगर लिखना चाहूँ, बट हमने इसके कंपेयर में लिखा हुआ है तो चलेगा। ओके, लो टेन लिख दिया इधर भी, मीन्स इन दोनों के बीच का जो यहाँ पे डिस्टेंस है वो टेन है। अब हम देखो अगर लेंथ की बात करें, सबसे पहले यहाँ पे लेंथ लें तो लेंथ का जो Basic Unit होता है, लेंथ का Basic Unit होता है वो है आपका मीटर, तो इसकी जगह मैं मीटर लिख सकता हूँ इस तरह से, ठीक है। और इसको शॉर्ट में लिखते कैसे ये भी मैं बता देता हूँ। देखो किलो को के लिखते हैं, हेक्टो को एच लिखते हैं, डेका को हम यहाँ पे लिखते हैं डी ए, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से डेका, और ये आपका Basic Unit हो गया। एंड देन डेसी को डी लिखते हैं सिंपली, एंड सेंटी को सी, एंड मिली को हम यहाँ पे एम राइट करते हैं। इतनी चीजें क्लियर। देन अब हम लेंथ का देखो वन बाय वन यहाँ पे लेंथ के बारे में देख रहे हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा, मीटर होता है इसका Basic Unit. अब इसको लिखना चाहूँ तो क्या लिख सकता हूँ, डेका मीटर लिख सकता हूँ, यह मेरा आ जाएगा डेका मीटर आ जाएगा। और इसका हेक्टो लिखना चाहो तो इस तरह से मैं लिख सकता हूँ हेक्टोमीटर। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे किलो के लिए लिखना चाहूँ तो किलोमीटर। आपने देखा होगा कि कुछ चीज़ें जो है अगर आप डिस्टेंस ज़्यादा मेज़र करना हो तो हम उसको किलोमीटर में मेज़र कैसे, जैसे आप किसी रोड पे जा रहे हो तो लिखा रहता है अहमदाबाद इतना किलोमीटर है, राजकोट इतना किलोमीटर है, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखो अगर हम इस साइड जाते हैं तो यहाँ पे आपका आता है डेसीमीटर, ठीक है, ये आपका आता है सेंटीमीटर, देन और आगे जाते हो तो ये आता है आपका मिलीमीटर। देखो इससे भी ज़्यादा भी यूनिट होता है, इधर भी आपका यूनिट होता है और इस साइड भी अभी और यूनिट होते हैं, बट हमें इतने की ज़रूरत है। इधर अगर आप जाओगे आपके पास यहाँ पे माइक्रो होता है, नैनो होता है, पिको होता है, इधर आपका मेगा गीगा टेरा होता है। उतने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ इतने ही सीखने हैं। तो ये आपका सिंपल अगर मैं बात करूँ तो ये हो गया लेंथ का। अब हम देखो लेंथ का कन्वर्जन में कैसे आपको यहाँ पे कैसे कन्वर्ज करोगे, कन्वर्ट कैसे करोगे। सपोज आपको इस तरह से दिया, जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि वन किलोमीटर आपका दिया रहता है तो मतलब वन थाउजेंड मीटर होता है। ये ये चीज़ें आपने रट्टा मारा होगा, ठीक है, रट लिए होगे, लेकिन आज समझ के देखो इस तरह से। इसमें देखो मैंने क्या बताया था आपको, यहाँ पे सभी के बीच का टेन टेन डिफरेंस होता है, यहाँ से यहाँ जाओ, यहाँ से यहाँ जाओ, सभी के बीच टेन टेन का डिफरेंस होता है। अब एक किलोमीटर पे आप हो, अब यहाँ पे वन किलोमीटर की बात करें तो इसके बाद देखो बेसिक यूनिट कहाँ है आपका, मीटर पे जाना है, तो मीटर पे देखो वन लिख दो। उसके बाद देखो कितने नंबर पे आ रहा है, वन टू थ्री, तो थ्री जीरो यहाँ पे पुट कर देना है। तो ये वन किलोमीटर में आपको क्या आ जाएगा, वन थाउजेंड यहाँ पे मीटर आएगा। एक बात और, यहाँ पे देखो जो राइट साइड आएगा वो आपका देखो अगर दो यूनिट आपको दिया गया है, दो यूनिट में जो आपका सो यहाँ पे राइट साइड आएगा वो आपका यहाँ पे स्मॉल यूनिट होता है, जो लेफ्ट साइड आप अगर आएगा वो आपका क्या होता है यहाँ पे ग्रेटर यूनिट है। लेफ्ट यूनिट होगा वो आपका ग्रेटर, जो लेफ्ट साइड में राइट किया होगा वो आपका ग्रेटर, जो एंड राइट साइड में लिखा होगा वो आपका स्मॉल यूनिट आएगा। तो अगर हम देखो बिग टू स्मॉल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, बिग टू स्मॉल, ठीक है, स्मॉल, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे डी बी मल्टीप्लाई, ठीक है, बड़े में से अगर हम छोटे को कन्वर्ट कर रहे हैं तो हम मल्टीप्लाई करते हैं। एंड स्मॉल टू यहाँ पे क्या करेंगे, बिग में जा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, बी डिवाइड, दैट मीन्स हम इसको डिवाइड करेंगे। ओके, तो हम यहाँ से इसको डिवाइड करेंगे, बिग टू स्मॉल अगर अगर आप हमारे पास यूनिट है तो हम उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, एंड स्मॉल टू बिग है तो उसको हम डिवाइड कर देंगे। जैसे देखो मैंने यहाँ पे किलोमीटर और मीटर में लिया, तो किलोमीटर आपका लेफ्ट हैंड साइड आया हुआ है मीटर के, मतलब एक किलोमीटर आपका क्या है यहाँ पे बिग यूनिट है। अब किलोमीटर से हम मीटर में चेंज कर रहे हैं, मतलब बिग टू स्मॉल, तो हमने क्या किया मल्टीप्लाई किया, कितना वन लिखने के बाद वन टू थ्री, या फिर इन सभी का मल्टीप्लाई कर दो, टेन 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 जितने भी दिए, ten into ten into ten करोगे तो आपका वन थाउजेंड आएगा इस तरह से, ठीक है। अब सपोज आपसे यहाँ पे पूछ लिया जाता है कि यहाँ पे चलो मुझे बता दो कि फाइव मीटर में फाइव मीटर में कितना यहाँ पे किलोमीटर होता है, ऐसा आपको पूछा जाता है।
तो आप क्या करोगे, फाइव को ऐसे ही लिखोगे। अब मीटर से किलोमीटर में जा रहे हो, देखो ये रहा आपका मीटर, मीटर से किलोमीटर, मतलब ये छोटा है, छोटे में से आप बड़े में जा रहे हो, small to big, small to big में जाते हैं तो हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। डिवाइड करेंगे कितने से, मीटर ये रहा, इसके बाद कितना है one two three, ten ten ten, तो वन अपॉन मतलब इसको हम डिवाइड कर रहे हैं कितना, टेन टेन टेन, तीन बार टेन टेन है, मल्टी इसका क्या आएगा वन थाउजेंड से आप इसको डिवाइड करोगे तो इस तरह से आता है फाइव इंटू, देखो अब इन तीनों को ऊपर ले सकते हैं तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, अगर हम इसको लिखे one by ten raise to three लिख सकता हूँ इसको, जितना है टेन उसके बाद वन टू जीरो है, कितना टाइम थ्री टाइम है जीरो, तो हम इस तरह से लिखते हैं। तो इसको अब मल्टीप्लाई में करना है तो हम इसका पावर माइनस कर देते हैं, इस तरह से भी आप इसको लिख सकते हो, ठीक है। ये हमारा हुआ लेंथ का। अब इसी तरह अगर हमें क्या करना है, अगर आप यहाँ पे दूसरा जो यूनिट था आपका क्या था, वेट का, वेट का मेजर करना चाहते हो तो वेट का भी आप कर सकते हो। कैसे करोगे वेट के लिए, वेट का जो यहाँ पे Basic UNIT होता है वो GRAM होता है, जो Basic UNIT होता है वो GRAM होता है। तो हम देखो Basic UNIT की जगह पे क्या लिख देंगे, GRAM. अब इधर साइड लेफ्ट हैंड साइड अगर हम जाएं तो क्या आता है हमारा यहाँ पे डेकाग्राम, सबसे पहले आएगा डेकाग्राम, देन आता है हेक्टोग्राम, ठीक है हेक्टोग्राम, एंड आता है आपका लास्ट इधर किलोग्राम। राइट साइड जाते हैं तो कौन सा आता है, डेसीग्राम, देन आपका आता है यहाँ पे सेंटीग्राम, देन आता है यहाँ पे मिलीग्राम। अब इसमें भी आपको यहाँ पे पूछ लिया जाता है, इस तरह से क्वेश्चन आता है। देखो ये हमारा Basic UNIT है, टेन टेन का डिफरेंस है सबके बीच में, यहाँ से यहाँ का टेन, यहाँ से यहाँ का टेन, ठीक है, ये सबके बीच में टेन टेन का डिफरेंस है। अब सपोज आपसे यूनिट के बारे में ऐसा पूछा जाता है, जैसे आप आपने ये चीजें पढ़ा होगा, वन किलोग्राम, किलोग्राम को हम क्या लिख देते हैं, के एम लिख देते हैं। वन किलोग्राम में आपको पता है वन थाउजेंड GRAM होता है। कितना GRAM होता है, यहाँ से वन टू थ्री, थ्री नंबर पे आया, मतलब टेन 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 का मल्टीप्लाई करोगे तो ten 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 three time multiply कर दोगे तो वन थाउजेंड GRAM आ जाता है। कभी कभी आपसे पूछा जाता है वन सेंटीमीटर में कितना एम एल यहाँ पे मिलीग्राम होता है, एम जी होता है, ठीक है। तो वन सेंटीमीटर, देखो आप क्या कर रहे हो, सेंटीमीटर ये रहा आपका एंड ये आपका मिलीमीटर है। बिग टू स्मॉल में जाओगे तो आप मल्टीप्लाई करते थे, तो वन है तो क्या करोगे यहाँ पे वन इंटू, अब इसके बाद कितना, यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस टेन है, ठीक है, बोल सकते हैं टेन यूनिट होता है यहाँ से यहाँ का बीच का, तो वन इंटू टेन मतलब टेन मिलीग्राम होता है वन सेंटीमीटर में। आपसे ऐसा पूछ लिया जाता है टू हंड्रेड सिक्सटीन यहाँ पे मिलीग्राम इज इक्वल टू कितना यहाँ पे GRAM होगा, आपको इसमें GRAM में वो कन्वर्ट करना है, ठीक है, कितना GRAM. तो देखो ये आपका है स्मॉल, ये है आपका यहाँ पे जो GRAM है वो बिग यूनिट है, क्योंकि इधर से इधर आ रहे हैं तो बिग यूनिट ये होगा। अब स्मॉल में से देखो, मिलीग्राम में से हम GRAM में कन्वर्ट कर रहे हैं, मतलब स्मॉल में से यहाँ पे किसमें, बिग में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो बिग में कन्वर्ट करेंगे, स्मॉल में से डिवाइड करेंगे। 216 है, ये है, ठीक है, इसको डिवाइड करना है हमें किससे। अब यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस देख लो, यहाँ पे 110, 210, 310, मतलब 3 टाइम 10 क्या होता है, यहाँ पे 1000 से आप इसको डिवाइड कर सकते हो इस तरह से, डायरेक्ट इस तरह से भी लिख सकते हो। अगर आपको यहाँ पे और इस तरह से लिखना है 216, अभी देखो टेन रेज टू थ्री होगा, मल्टीप्लाई में ऊपर लिखना चाहो तो क्या आ जाएगा यहाँ पे माइनस थ्री भी आप इसके इक्वल में लिख सकते हो। ये तो हुआ हमारा वेट का। अब हमें अगर यहाँ पे कैपेसिटी का देखना है तो क्या करोगे, सेम इसके जैसा जहां जहां मीटर है वहां वहां लीटर लगा दो। हमारा Basic UNIT क्या हो जाएगा यहाँ पे लीटर, तो यहाँ पे लीटर आ जाएगा, यहाँ पे डेसी लीटर आ जाएगा, यहाँ पे सेंट, यहाँ पे सेंटीलीटर, मिलीलीटर। आपने एमएल में बोला होगा कि इतना एमएल क्या है, आपने साइंस का जब चैप्टर्स पढ़ते हो तो वहाँ पे मिलीलीटर्स में दिए रहते हैं। तो डेकामीटर, हेक्टोलीटर, ठीक है, डेका लीटर हो जाएगा, एक किलो लीटर हो जाएगा। इस तरह से आप लीटर का भी यहाँ पे कर सकते हो। ओके स्टूडेंट, तो ये आपका जो ये UNIT CONVERSION था ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखो, ठीक है। एंड अगर आई थिंक आज के बाद अगर कोई भी आपको आई थिंक डाउट नहीं रहेगा, अगर फिर भी आपको डाउट है कोई चीज़ में तो आप कमेंट करके यहाँ पे पूछ सकते हो। Thank you very much, like subscribe and share.